नमस्कार साथियों, स्वागत है आपका EXAMVAT पर और मैं आपके सामने अद्वितीय जवाहरलाल नेहरू विश्वविद्यालय हिंदी परास्नातक की छात्रा हिंदी साहित्य से। आज हम लोग डिस्कस करने वाले हैं CUET PG 2022 का हिंदी साहित्य second paper. First paper Mandeep ji पढ़ा रहे हैं, आप लोग वहां से पढ़ सकते हैं, फ्री क्लासेस हैं। तो आप हम लोग आज बात करेंगे कि 2022 का जो पेपर पैटर्न था वो कैसा था, उसमें किस तरह के क्वेश्चन पूछे गए थे और उस उसके आधार पर हम लोग आइडिया लगा सकेंगे कि पेपर का पैटर्न क्या होता है और इस साल किस तरह के क्वेश्चन पूछे जाएंगे। तो साथियों चलते हैं अपने विषय पर, जो हमारा टॉपिक है CUET 2022 PG का entrance test exam paper. Hindi साहित्य का प्रथम इतिहास इस्तवार दला लिटरेचर इंदुई हिंदुस्तानी ग्रंथ किस भाषा में लिखा गया था? तो इसकी भाषा जो इस्तवार दला इंदुई लिटरेचर इंदुई हिंदुस्तानी ग्रंथ, भाषा से ही लग रहा है कि अंग्रेजी नहीं है, तो अंग्रेजी नहीं है या जर्मन तो पता नहीं, लेकिन अगर हम लोगों ने हिंदी साहित्य का इतिहास RAMCHADRA SHUKal की किताब में पढ़ा होगा तो उन्होंने शायद पहले ही मेंशन कर रखा है कि यह फ्रेंच भाषा में लिखा गया है। और ये इसका प्रकाशन वर्ष था अठारह सौ बयासी। इसके बाद हमारा सेकेंड क्वेश्चन, और इसके लेखक हैं गार्सादा तासी, जैसा कि आप लोगों ने शायद हो सकता है कि पढ़ा भी हो। सेकेंड क्वेश्चन है हमारा, हिंदी साहित्य के इतिहास के काल विभाजन का सर्वप्रथम प्रयास किस इतिहासकार ने किया है? तो सर्वप्रथम प्रयास किया है जॉर्ज ग्रियर्सन ने, यानी इन्होंने इतिहास जो था हिंदी साहित्य, इनको इनका जो इतिहास था ग्रियर्सन का, उन्होंने अपने इतिहास को 11 कालखंडों में विभाजित किया था और सबसे पहले कालखंडों में विभाजन का प्रयास किया था हिंदी साहित्य को। तीसरा क्वेश्चन है, आदिकाल को सिद्ध सामंत काल की संज्ञा किस विद्वान ने दी है? तो इसका आंसर होगा राहुल सांकृत्यायन। अगला क्वेश्चन हमारे सामने आता है, RAMCHADRA SHUKal द्वारा विरचित हिंदी साहित्य का इतिहास ग्रंथ का प्रकाशन वर्ष क्या है? हिंदी साहित्य इतिहास ग्रंथ जो हिंदी का सबसे ऑथेंटिक इतिहास माना जाता है और प्रथम इतिहास जिसे जिसके लेखक आचार्य RAMCHADRA SHUKal हैं और जिसका प्रकाशन हुआ था उन्नीस सौ उनतीस ईस्वी में। ये सब के सब फैक्चुअल क्वेश्चन है, इसमें कुछ डिस्क्रिप्शन तो नहीं किया जा सकता है, इसलिए आप लोगों को याद ही करना पड़ेगा इनको। जैसे कि साहित्य, अगला क्वेश्चन है हमारा, साहित्य प्रत्येक देश की जनता की चित्तवृत्ति का संचित प्रतिबिंब होता है। तो ये कथन है आचार्य RAMCHADRA SHUKal का और उनके उनका जो इतिहास है हिंदी साहित्य का इतिहास, उसमें शायद उनकी भूमिका में ही ये दिया गया है। हाँ, उनकी भूमिका में ही ये कथन दिया गया है, हिंदी साहित्य साहित्य प्रत्येक देश की जनता की चित्तवृत्ति का संचित प्रतिबिंब होता है। इसका आंसर है RAMCHADRA SHUKal.
नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे सामने आता है, संतन को कहाँ सीकरी सो काम, आवत जात पन्हैया टूटी बिसर गयो हरिनाम। ये पंक्तियाँ किस कवि की हैं? तो ये पंक्तियाँ हैं कुंभन दास की। इनको एक बार अकबर ने अपने यहाँ मिलने के लिए बुलाया था, तो ये गए तो थे, लेकिन वहाँ जाने के बाद काफ़ी ज़्यादा इनको अफसोस सा फील हो रहा था और इन्होंने लिखा कि आ, संतन को कहाँ सीकरी सो काम, आवत जात पन्हैया टूटी बिसर गयो हरिनाम। अगला क्वेश्चन हमारे सामने आता है, निम्न में से श्री संप्रदाय का आचार्य किसे माना जाता है? श्री संप्रदाय का आचार्य रामानुजाचार्य जी को। अगला क्वेश्चन आता है, प्राकृत पैंगलम में संकलित कवि नहीं है। तो प्राकृत पैंगलम में संकलित कवि बब्बर भी हैं, विद्याधर भी हैं, जज्जल भी हैं, केवल विद्यापति नहीं है। तो इसमें आंसर होगा ए, विद्यापति नहीं है, ये तीनों गलत हो गए। अगला क्वेश्चन हमारे सामने आता है, निम्न में से हलावादी कवि कौन है? तो हलावादी कवि सुनते ही हमें हरिवंश राय बच्चन जी का नाम याद आ जाता है और हम टिक कर देते हैं हरिवंश राय बच्चन। जैसे उनकी मधुशाला की प्रमुख बहुत ही प्रसिद्ध पंक्तियां हैं, मंदिर मस्जिद बैर कराते प्रीत कराती है मधुशाला। मधुशाला का मतलब जहाँ पे ये शराब की दुकानें या ठेका टाइप होता है, तो हलावादी कवि हो गए हरिवंश राय बच्चन। अगला क्वेश्चन हमारे सामने आता है, रीत सिद्ध धारा के कवि कौन है? रीत सिद्ध केशवदास हैं, वो री, रीत सिद्ध नहीं है। घनानंद हैं, ये रीत मुक्त कवि हैं। और जो आलम हैं ये भी रीत मुक्त कवि है। अब हमारे पास एक ऑप्शन बचा बिहारी, यानी कि रीत सिद्ध कवि हो गए बिहारी। अगला क्वेश्चन हमारे सामने आता है, छोड़ द्रुमों की मृदु छाया, तोड़ प्रकृति से भी माया, बाले तेरे बाल जाल में कैसे उलझा दूं लोचन, छोड़ अभी से जग सारा। तो ये पंक्तियां जैसा कि हम लोग देख रहे हैं कि इसमें आ, कई मान, मतलब मानवीकरण किया गया है, बालों की तुलना की, बालों को जाल में बंधा हुआ या मतलब एक तरह से कहीं ना कहीं हमको यहाँ पे तुलनात्मक चीज़ें दिख रही हैं और कहीं किसी भी चीज़ की छाया पड़ती हुई दिख रही, तो इससे लग रहा है कि ये छायावादी पंक्तियाँ हैं। और इसमें जो भी लेखक जो भी चार विकल्प दिए गए हमें, वो चारों ही छायावादी लेखकों के दिए गए हैं। तो इसमें ये जो पंक्तियाँ हैं वो हैं सुमित्रानंदन पंत की। अब यहाँ हम इस क्वेश्चन से आप लोगों से सवाल है कि इस इन पंक्तियों में कौन सा अलंकार है, कमेंट करके बताइए कि बाले तेरे बाल जाल में कैसे उलझा दूं लोचन, इन पंक्तियों में कौन से आ, मतलब कौन सा अलंकार है, कमेंट में अपना जवाब दीजिए। अगला क्वेश्चन हमारे सामने आता है, भारतवर्ष का लोकनायक वही हो सकता है जो समन्वय का अपार धैर्य लेकर आया हो, यह कथन किसका है? तो यह कथन है हजारी प्रसाद द्विवेदी का। ये कथन हजारी प्रसाद द्विवेदी ने तुलसीदास के संबंध में बोला है कि भारत का जो लोकनायक यानी जो लोक या जनता का प्रिय कवि हो सकता है वो वही हो सकता है जो समन्वय करने की क्षमता रखता हो, जो सभी लोगों को साथ रख रख कर चल चलने की क्षमता रखता हो।
अगला क्वेश्चन है हमारे सामने आता है, नाथ पंथ का प्रवर्तक किसे माना जाता है? तो नाथ पंथ के प्रवर्तक हैं गोरखनाथ। अगला क्वेश्चन देखते हैं, सतसैया के दोहरे ज्यों नावक नाविक के तीर, देखन में छोटे लगे घाव करे गंभीर। ये पंक्तियां किस कवि की हैं? वैसे ये क्वेश्चन गलत दिया गया है, किस कवि की नहीं, किस कवि के संबंध में कही गई हैं। तो ये पंक्तियां कही गई हैं बिहारी के संबंध में। अगला क्वेश्चन आता है हमारे सामने, निम्न में से कौन सा उपन्यास ग्रामीण जीवन और कृषि संस्कृति का महाकाव्य माना जाता है? ग्रामीण जीवन और कृषि संस्कृति का महाकाव्य यानी प्रेमचंद के इसमें चारों उपन्यास दिए गए हैं, इनमें से गोदान जो उनका सबसे प्रसिद्ध उपन्यास है वो है गोदान। और गोदान में हम ग्रामीण उप ग्रामीण जीवन और कृषि संस्कृति जो होरी है और गोबर, इन सब के माध्यम से हम उस समय के समाज की जो आ, किसानों की स्थिति थी, जो ग्रामीण स्थिति थी, उसको समझ सकते हैं। तो इसका आंसर होगा गोदान। निम्नलिखित में से कौन फणीश्वरनाथ रेणु द्वारा रचित मैला आंचल का उपन्यास का पात्र नहीं है? जयदेवपुरी, जो कि झूठा सच उपन्यास का पात्र है। जयदेवपुरी झूठा सच उपन्यास का पात्र है, इसका मतलब ये मैला आंचल का नहीं हो सकता है। प्रशांत प्रशांत मैला आंचल का ही है, कालीचरण भी मैला आंचल का है और बलदेव भी। बलदेव जो आ, अपने नाम के, बालदेव वैसे नाम होता था, हाँ बालदेव था, लेकिन यहाँ बाई मिस्टेक बलदेव लिखा गया है। उसमें क्या था, बलदेव अपना नाम, बालदेव अपना नाम अपने नाम के लाठी और भाले हटा के बलदेव लिखता था, तो इससे याद है कि मुझे यहाँ बालदेव था। अगला क्वेश्चन हमारे सामने आता है, संस्कृति के चार अध्याय के रचयिता कौन है? तो ये बहुत ही प्रसिद्ध लेखक हैं हमारे सामने रामधारी सिंह दिनकर, जिनको आग और राग का कवि भी कहा जाता है। अगला क्वेश्चन हम देखते हैं, होरी किस उपन्यास का पात्र है? तो अभी हम गोदान के डिस्कशन में बताए ही हैं कि होरी के और गोबर या धनिया इन सब के माध्यम से किस प्रकार हम उस उन्नीस सौ छत्तीस के आसपास के कृषि समाज को या किसान समाज को समझ सकते थे। तो होरी पात्र हो गया गोदान का। अगला क्वेश्चन आता है, निम्न में से व्यंग विधा का लेखक कौन है? तो व्यंग विधा का तो सबसे प्रसिद्ध लेखक ही हरिशंकर परसाई, इसमें तो कुछ सोचना ही नहीं है। दोपहर का भोजन कहानी के रचयिता कौन है? दोपहर का भोजन अमरकांत। स्मृति की रेखाएं, स्मृति की रेखाएं महादेवी वर्मा, महादेवी वर्मा की रचना है स्मृति की रेखाएं।
शिव शंभू के चिट्ठे नामक निबंध निबंध के रचनाकार हैं बालमुकुंद गुप्त। सारे के सारे फैक्चुअल क्वेश्चंस हैं, आप याद, आपको याद ही करने पड़ेंगे, इसमें क्या ही डिस्क्रिप्शन दिया जाए। अगला क्वेश्चन आता है, कविता के नए प्रीतमान आलोचना के लेखक हैं डॉक्टर नामवर सिंह, जो कि JNU के प्रोफेसर भी रहे हैं, अब तो शायद जीवित भी नहीं है। निम्न में से कौन सा उपन्यास देश विभाजन की त्रासद घटना को लेकर लिखा गया था? देश विभाजन की त्रासद घटना को झूठा सच। नदी के द्वीप अज्ञेय का है, परिशिष्ट और झूठा सच। अगला क्वेश्चन हमारे सामने आता है, संविधान के अनुसार हिंदी भाषा को कौन सा दर्जा प्राप्त है? राजभाषा का। पारिभाषिक शब्द अंग्रेजी के किस शब्द से, किस शब्द का पर्याय है? तो यानी पारिभाषिक शब्द टेक्निकल वर्ड या टेक्निकल लेटर का मतलब पारिभाषिक शब्द है। झूठा सच उपन्यास के लेखक यशपाल, और ये देश की विभाजन की त्रासदी पर लिखा गया उपन्यास था। अगला क्वेश्चन आता है, हिंदी दिवस कब मनाया जाता है? तो इसका आंसर तो हम नहीं देना चाहेंगे, आप लोग खुद सर्च करिए। एप्लीकेशन शब्द का हिंदी रूपांतरण क्या होगा? एप्लीकेशन आवेदन पत्र, साधारण सा एकदम। निम्न में से कौन सा पत्र का प्रकार नहीं है? पत्र का प्रकार कौन सा नहीं है? यानी सरकारी पत्र, सरकार सरकारी पत्र भी एक पत्र का प्रकार है, व्यापारिक पत्र भी है, सामाजिक पत्र भी लिखे जाते हैं। समाचार पत्र जो कि न्यूज़पेपर होता है वो एक पत्र का प्रकार नहीं है, वो केवल न्यूज़ देने के लिए डेली छपने वाला एक आ, कह सकते हैं समाचार पत्र केवल समाचारों के लिए उपयोग कर होने वाले पत्र होते हैं। पत्र तो नहीं कह सकते हैं, एक तरह से न्यूज ही बोलेंगे इसको, तो ये पत्र का प्रकार नहीं है। आंसर हमारा हो जाएगा ये ये तीनों पत्र के प्रकार हैं। समाचार पत्र, पत्रिकाएं एवं पुस्तकें जनसंचार के किस माध्यम के अंतर्गत आती हैं? तो ये समाचार पत्र यानी इनको हम केवल पढ़ सकते हैं, पत्रिकाएं सबको पढ़ सकते हैं, तो ये आएगा हमारा शब्द संचार माध्यम के अंदर। श्रव्य सुन तो सकते नहीं है समाचार पत्र को, दे देखने का मतलब दृश्य माध्यम जैसे कि टेलीविजन टाइप हो गया, तो ये भी नहीं हो गया समाचार पत्र या पत्र पत्रिकाएं पुस्तकें। विज्ञापन भी नहीं, विज्ञापन आता है लेकिन विज्ञापन या संचार माध्यम मुख्यतः ये नहीं है, केवल इनको शब्द या संचार यानी शब्द संचार माध्यम ही इसका आंसर सही होगा। अब यहाँ क्वेश्चन आता है, हिंदी का पहला समाचार पत्र कौन सा है? तो हिंदी का पहला समाचार पत्र उदन उदंत मार्तंड, जो कि 30 मई जो कि 30 मई से शुरू हुआ था, जिस दिन से हिंदी पत्रकारिता दिवस मनाया जाता है। डेमी ऑफिशियल लेटर को हिंदी में क्या कहा जाता है? डेमी ऑफिशियल लेटर यानी अर्ध सरकारी पत्र। हिंदी प्रदीप पत्रिका के संपादक बालकृष्ण भट्ट। शब्द शक्ति के कितने प्रकार हैं? यानी शब्द शक्ति के तीन प्रकार हैं, अभिधा, लक्षणा और तीसरा है व्यंजना। अगला क्वेश्चन हमारे सामने आता है, शब्दार्थों सहितो काव्यम यह किस आचार का कथन है? यानी जो काव्य का लक्षण है उसके आधार पर शब्द अर्थ को मिला के जो बन जाए वही काव्य होता है। ये कथन किसका है? अर्थात ये कथन है भामह का। निम्न में से अभ्यास किसके अंतर्गत आता है? तो ये अभ्यास काव्य हेतु के अंतर्गत आता है। काव्य हेतु भी तीन होते हैं, प्रतिभा, प्रतिभा और व्युत्पत्ति, तीसरा होता है अभ्यास। अगला क्वेश्चन है, भारतीय काव्यशास्त्र के अनुसार धर्म, अर्थ और काम मोक्ष किसके अंतर्गत आएगा? धर्म यानी काव्य प्रयोजन के अंतर्गत ये आए हैं। काव्य को लिखने का प्रयोजन क्या है? यानी धर्म, उससे धर्म बढ़े या और अर्थ धन प्राप्त हो, काम यानी कि इच्छा जो मोक्ष है वो प्राप्त हो, इन सबके प्रयोजन हेतु ये काव्य का जो प्रयोजन है काव्य शास्त्र के अनुसार वो धर्म, अर्थ, काम और मोक्ष है। अगला क्वेश्चन है, स्वर स्वर संधि के कितने प्रकार होते हैं? स्वर संधि के पांच प्रकार होते हैं। हाँ, दीर्घ संधि, अगला गुण, वृद्धि संधि, यण संधि और अयादि। अगला क्वेश्चन आता है, स्वरों का स्वरों के साथ मेल होने पर कौन सी संधि बनती है? स्वरों का स्वरों के साथ मेल होने पर स्वर संधि। सन 1956 में देश में अकाल पड़ा था, यह वाक्य किस काल के अंतर्गत आता है? यानी ये आएगा पूर्णभूत 1956 यानी लगभग 60 या पैंसठ साल पहले की बात है, तब अकाल वहाँ पड़ चुका था, यानी भूत में ये कार्य पूरा हो चुका है तो ये पूर्ण भूत हो गया। संभाव्य भूत का मतलब है कि ऐसा होने की संभावना थी भूतकाल में, लेकिन ऐसा हो नहीं पाया, तो ऐसा तो है नहीं, इसमें तो कन्फर्म है कि अकाल पड़ चुका है। संदिग्ध भी नहीं है, ये भी कम कन्फर्म है। और आसन्न शुरुआत, आसन्न भूत का मतलब है कि अभी दो चार साल पहले या दो चार महीने पहले का, तो ये तो बहुत पहले की बात है। अगला क्वेश्चन हमारे सामने आता है, अभिकथन, नीचे दो दी, कथन दिए गए हैं, एक अभिकथन ए के रूप में लिखा, दूसरा कारण आर के रूप में। तो अभिकथन है RAMCHADRA SHUKAL हिंदी साहित्य के इतिहास के आदिकाल को वीर गाथा काल की संज्ञा दी है, ये तो सही है। अगला है RAMCHADRA SHUKAL के अवचेतन में वीरता के प्रति एक आकर्षण था, भक्तिकाल, रीतकाल और आधुनिक काल इसके में इसके लिए अवसर न था, इसलिए यह नाम आदिकाल को ही दिया जा सकता है। उपर्युक्त में पहला कथन भी सही है और दूसरा भी सही है, पर पहले की दूसरे व्याख्या सही नहीं है, इसलिए यहाँ पे होगा होना तो ये चाहिए, लेकिन CUET ने, हाँ CUET ने भी शायद, लेकिन हाँ सही है, ए और ए और आर दोनों सही हैं, व्याख्या नहीं सही है। तीसरा क्वेश्चन आता है, नीचे दो कथन दिए गए हैं, एक अभिकथन ए के रूप में लिखा, दूसरा कारण आर आर के रूप में। मध्यकालीनता अवरोध, जड़ता और रूढ़वादिता की प्रवृत्तियों की वाहक है, होती है, तो ये बात भी सही है। अगला है आधुनिकता ने मध्यकालीनता को विस्थापित कर स्वतंत्रता, समानता, न्याय, बंधुत्व और जनतंत्र की चेतना का प्रसार किया है। यहाँ एकदम थोड़ा सा डिफरेंस कर दिया गया है कि मध्यकालीनता पहले दे रखा है कि मध्यकालीनता क्या है, यानी अवरोध, जड़ता और रूढ़वादिता की प्रवाहक होती है, और दूसरे में आधुनिकता को डिफाइन कर दिया गया, इसलिए पहला जो है अभिकथन है वो आर की सही व्याख्या नहीं होगा, लेकिन कथन दोनों ही सही है, ये भी हाँ बी आंसर सही होगा इसका। अभिकथन ए, इसमें भी वही है, ए अभिकथन है खड़ी बोली के विकास में फोर्ट विलियम कॉलेज का अमूल्य योगदान है, और इसका जो कारण है वो औपनिवेशिक शासक खड़ी बोली का प्रसार कर देश भाषाओं को हाशिए पर धकेलना चाहते थे। खड़ी बोली के विकास, हाँ ये बात भी ए तो सही बात है, लेकिन औपनिवेशिक शासक खड़ी बोली का प्रसार कर देश भाषाओं को हाशिए पर धकेलना चाहते थे, ये भी सही है, लेकिन इसको CUET ने इसको गलत माना है कि हाशिए पर नहीं धकेलना चाहते थे। पहला सही है और, और पहला पहला सही है और दूसरा नहीं सही है, CUET के आधार पर दोनों ही सही माने गए थे।
अगला क्वेश्चन है, भारतेंदु हरिश्चंद्र ने नाटकों को साहित्यिक रूप दिया। भारतेंदु पारसी नाटकों की सस्ती रुचि से असहमत थे, इसलिए वे गंभीर नाटकों के पक्षधर थे। इसमें भी दोनों सही हैं, लेकिन अगर देखा जाए तो गंभीर नाटकों के पक्षधर जयशंकर प्रसाद थे, भारतेंदु नहीं। लेकिन CUET ने जो आंसर सही किया वो किया है ए आर, दोनों सही और सही व्याख्या भी। भारतेंदु युग नवजागरण की चेतना का युग है। भारतेंदु युग में सामाजिक आंदोलन के, ये बात तो सही है, भारतेंदु युग जो नवजागरण की चेतना का युग था, हिंदी आ, मतलब भारतीय स्वाधीनता आंदोलन भी उस समय चल रहा था और साहित्य में भी नवजागरण आ रहा था, तो ये पहला तो सही हो गया। दूसरा है, भारतेंदु युग में सामाजिक आंदोलन के प्रभाव से जनता में नवचेतना का उदय हुआ तथा विधवा विवाह, सती प्रथा, नारी शिक्षा, अंधविश्वास और अस्पृश्यता निवारण की ओर जनता का ध्यान आकर्षित करने वाली रचनाएं लिखी गई। यानी दोनों ही कथन सही हैं और व्याख्या भी सही है। नवजागरण की चेतना किस प्रकार थी, यानी विधवा विवाह को खत्म किया जा रहा था, सती प्रथा, नारी शिक्षा पर जोर दिया जा रहा थी, आदि आदि। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने, सांप्रदायिक सांप्रदायिक समस्या प्रेमचंद की चिंता का मुख्य विषय थी। सांप्रदायिक समस्या प्रेमचंद की चिंता का मुख्य विषय थी, ऐसा उनके उपन्यासों या कहानियों में बहुत दिखता तो नहीं है बहुत ज़्यादा, परंतु डॉक्टर नगेंद्र माने हैं तो हम लोग भी सही मान लेते हैं। अगला इसका वो है जो रीज़न है, कारण, स्वतंत्रता आंदोलन की चेतना से गहराई से जुड़े होने के कारण प्रेमचंद सांप्रदायिकता को राष्ट्रीय एकता में बाधक मानते थे। इसमें आचार्य डॉक्टर नगेंद्र के अनुसार दोनों कथन सही हैं और व्याख्या भी सही है। अगला क्वेश्चन है, प्रगतिवाद एक वैचारिक आंदोलन था। उपनिवेशवाद और सामंतवाद का विरोध स्वतंत्रता, समानता और न्याय के आदर्श मुक्त चेतना को लोकव्यापी बनाने में प्रगतिशील आंदोलन की महती भूमिका थी। तो ये दोनों ही सही हैं, व्याख्या भी सही इसकी। अगला क्वेश्चन, साहित्य इतिहास ग्रंथों को उनके प्रथम प्रकाशन के अनुसार पहले से बाद के बढ़ते हुए क्रम में लगाइए। हिंदी साहित्य की भूमिका, इसका प्रकाशन होता है 1940 में। The modern vernacular literature of Hindustan यानी ग्रियर्सन का ग्रंथ, और इसका इसका प्रकाशन होता है अठारह सौ बयासी में। शिव सिंह सरोज, इसका होता है अठारह सौ तिहत्तर में। और ईश्वर द लिटरेचर इंदु हिंदुस्तानी जो गारसा दतासी का ग्रंथ है, सबसे पहला हिंदी साहित्य इतिहास लेखन का प्रथम प्रयास है, इसका प्रकाशन हुआ था अठारह सौ उनतालीस में। अब आप लोग क्रम से लगा सकते हैं, डी, इसके बाद सी, फिर बी, ए। ऑप्शन सी हमारे सामने सही आ रहा है।
निम्नलिखित कवियों को उनके रचना काल के अनुसार पहले से बाद के क्रम में लिखिए। तो रचना क्रम के अनुसार नूर मोहम्मद ये हैं सोलहवीं सदी के, असद जैदी ये हैं बीसवीं सदी के, इनका जन्म उन्नीस सौ चौवन के आसपास कुछ हुआ है, क्लियर नहीं पता। अमीर खुसरो ये हैं तेरहवीं चौदहवीं सदी के, चौदहवीं सदी, बारह सौ पच्चीस इनका जन्म माना जाता है ईस्वी। और मलिक मोहम्मद जायसी पंद्रहवीं सदी के, तो इसको भी आप क्रम से लगा सकते हैं। अमीर खुसरो सी, इसके बाद मलिक मोहम्मद जायसी डी, और इसके बाद में नूर मोहम्मद असद जैदी, ऑप्शन हमारा ए सही हो गया। निम्नलिखित नाटकों को उनके प्रथम प्रकाशन वर्ष के अनुसार पहले से बाद के बढ़ते क्रम में लिखिए। अजात शत्रु का प्रकाशन वर्ष है उन्नीस सौ बाईस, आगरा बाजार, कोर्ट मार्शल और अंधेर नगरी का है अठारह सौ इक्यासी, कोर्ट मार्शल का है उन्नीस सौ इक्यानवे, कोर्ट मार्शल उन्नीस सौ इक्यानवे और आगरा बाजरा बाजार का उन्नीस सौ चौवन। आगरा बाजार के लेखक हैं हबीब तनवीर और कोर्ट मार्शल के स्वदेश दीपक। अजात शत्रु के तो आप लोग जानते हैं जयशंकर प्रसाद और अंधेर नगरी के भारतेंदु हरिश्चंद्र। इस आधार पर हम लोग लगा सकते हैं आ, कौन पहले कौन क्रम से। तो सबसे पहले प्रकाशित हुआ अंधेर नगरी डी और ए, इसके बाद उन्नीस अजात शत्रु उन्नीस सौ बाईस में, आगरा बाजरा बाजार उन्नीस सौ चौवन में, कोर्ट मार्शल उन्नीस सौ इक्यानवे में। हमारा ऑप्शन सही हो गया ए। निम्नलिखित उपन्यासों को उनके प्रथम प्रकाशन वर्ष के अनुसार पहले से बाद के क्रम में लगाइए, यानी जो सबसे पहले प्रकाशित हुआ वो पहले और जो बाद में वो बाद में। तो मैला आंचल का प्रकाशन हुआ उन्नीस सौ चौवन में, परीक्षा गुरु का अठारह सौ बयासी में, गोदान उन्नीस सौ छत्तीस में, शेखर एक जीवनी का पहला भाग आया था उन्नीस सौ इकतालीस में, दूसरा आया चवालीस में। इसको भी अब क्रम से लगा सकते हैं। सबसे पहले परीक्षा गुरु यानी बी, इसके बाद में बी के बाद गोदान यानी C, B C, option D सही हो जाएगा। डी शेखर एक जीवनी, सबसे लास्ट में मैला आंचल। निम्नलिखित रचनाकारों को उनके जन्म वर्ष के अनुसार पहले से बाद के बढ़ते हुए क्रम में लगाइए। जन्मकाल बिहारी रीतकालीन, महावीर प्रसाद द्विवेदी आधुनिक काल के, सरहपा आदिकाल, मीराबाई भक्तिकाल। अब इनको क्रम से लगाना एकदम आसान हो गया। तो सरहपा सी और इसके बाद में भक्तिकाल की मीराबाई आ जाएंगी और इसके बाद में आएंगे रीतकाल के बिहारी और फिर आधुनिक काल के महावीर प्रसाद द्विवेदी। इस प्रकार ऑप्शन सही हो गया बी। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित रचनाओं को उनके रचनाकाल के अनुसार पहले से बाद के बढ़ते हुए क्रम में लगाइए। कवित्त रत्नाकर सेनापति, सेनापति जो कि रीतकाल के कवि हैं। प्रिय प्रवास अयोध्या सिंह उपाध्याय हरिऔध, जिनका नाम हम शॉर्ट में लिख रहे हैं हरिऔध, ये भारतेंदु युग के कवि हैं। दोहा को सरहपा आदिकाल के कवि। विनय पत्रिका तुलसीदास, इसको भी पहले क्वेश्चन की तरह से ही क्रम में लगा लेंगे, यानी जो आदिकाल के हैं वो सरहपा हैं तो सी पहले आ जाएगा, इसके बाद में डी आएगा यानी भक्तिकाल तुलसीदास, और इसके बाद रीतकाल के जो सेनापति हैं वो ए आ जाएगा और फिर आ जाएगा आधुनिक काल प्रिय प्रवास हरिऔध का बी। ऑप्शन सी सही हो गया। अगला क्वेश्चन है, निम्न कहानियों के उनके प्रथम प्रकाशन वर्ष के अनुसार पहले से बाद के क्रम में लगाइए। तो पहले सबसे पहले उसने कहा था कहानी प्रकाशित हुई है तो उसने कहा था को डी पहले देख लेते, डी कहीं ऑप्शन नहीं दिख रहा तो सिंपली इसको टिक कर सकते हैं। इसके बाद प्रेमचंद आते हैं तो पूस की रात का प्रकाशन और शरणार्थी अज्ञेय की है। इसके बाद फेंस के इधर उधर ज्ञान रंजन की कहानी है, ये उन्नीस सौ अड़सठ के आसपास प्रकाशित हुई है ज्ञान रंजन की फेंस के इधर उधर। अगला क्वेश्चन है, बिहारी गागर में सागर भरने वाले कवि माने जाते हैं और इसका जो दूसरा पार्ट है वो घनानंद प्रेम की पीर के कवि के रूप में जाने जाते हैं। तो दोनों ही क्वेश्चन सही हैं। बिहारी एक दोहे में कई अर्थ भर देते हैं तो गागर में सागर भरने वाले हो गए, और घनानंद तो प्रेम के प्रेम की पीर के कवि हैं ही, दोनों ही सही हो गए, ऑप्शन ए सही। भारतेंदु, अगला क्वेश्चन है, भारतेंदु हरिश्चंद्र का कृतित्व संक्रांतकालीन चेतना का रूप है। भारतेंदु के काव्य में मध्ययुगीन परिपाटी का ना तो अनुसरण है ना प्रभाव। तो भारतेंदु का कृतित्व संक्रा संक्रांतिकालीन चेतना से, जिसका अर्थ है कि भारतेंदु जब रीत काल खत्म हो रहा था और आधुनिक काल शुरू हो रहा था उस समय की संक्रांति का जो काल था उस समय के कवि है। तो पहला तो सही हो गया हमारा। दूसरा है, भारतेंदु के काव्य में मध्ययुगीन परिपाटी का ना तो अनुसरण हुआ है ना प्रभाव। तो ये ये तो वैसे गलत है, पर CUET ने सही किया था, पता नहीं क्या सोच के, ये तो हम भी नहीं समझ पा रहे, लेकिन हम आपको समझाने की कोशिश कर रहे हैं कि मैंने किस प्रकार से इसको सॉल्व किया था। भारतेंदु जब रीति काल खत्म हो रहा है और आधुनिक काल आ रहा है तो मतलब कोई सा युग ऐसा तो नहीं हो सकता, जब वो संक्रांति काल है तो ये कैसे हम कह सकते हैं कि मध्यकाल का उसमें प्रभाव है ही नहीं। मध्यकाल का प्रभाव भी कुछ है और नया प्रभाव भी आ रहा है, तो ये साफ तौर पर नहीं बोल सकते कि मध्ययुगीन परिपाटी का ना तो अनुसरण है ना प्रभाव है। उन्होंने कई रीतकालीन आधार पे कविताएं लिखी हैं। प्रेम माधुरी जैसे हो गई, प्रेम फुलवारी हो गई, तो सारी कविताएं रीतकालीन बेस पर ही हैं। तो इस प्रकार से जो CUET ने आंसर सही किया था वो पहला था, जो कि आप लोगों को जैसा समझाया उस आधार पे तो गलत है, और जो मैंने सही किया था वो किया था पहला सही दूसरा गलत। अब आप लोगों को जो ठीक लगे कर लीजिए। अगला क्वेश्चन है, हिंदी नवजागरण का प्रवर्तन ज्योतिबा फूले ने किया। द्विवेदी युग में नवजागरण की धारा अवरुद्ध हो गई थी। तो हिंदी नवजागरण का प्रवर्तन, वैसे नवजागरण का प्रवर्तक करता ज्योतिबा फूले, अगर हिंदी नवजागरण का भी देख लिया जाए तो महाराष्ट्र से ज्योतिबा फूले से ही मान सकते हैं, पहला सही है। द्विवेदी युग में नवजागरण की धारा अवरुद्ध हो गई, तो ऐसा तो नहीं था, द्विवेदी युग में भी वही धारा चल रही थी, थोड़ा परिष्कृत रूप से, हो सकता है थोड़ा धीमी हो गई, लेकिन अवरुद्ध तो नहीं हुई थी ना। तो इसमें हो जाएगा पहला सही और दूसरा गलत। हाँ, पहला सही दूसरा गलत। अगला क्वेश्चन है, प्रयोगवाद का प्रारंभ तार सप्तक से माना जाता है। तो प्रयोगवाद का प्रारंभ तार सप्तक, आगे का जो तार सप्तक था पहला उन्नीस सौ तैंतालीस में प्रकाशित हुआ, तो वहां से माना जाता है, पहला तो सही हो गया। प्रयोगवाद में बौद्धिकता की अपेक्षा भावात्मकता को अधिक महत्व दिया गया, ये कथन गलत है, क्योंकि प्रयोगवाद में बौद्धिकता आ गई थी, भावात्मकता तो छायावाद में थी, तो इसमें भी पहला सही और दूसरा गलत। अगला क्वेश्चन है, प्रेमचंद के उपन्यासों में सामंतवाद और महाजनी सभ्यता के जटिल स्वरूप को उभारा गया है। सामंतवाद, हाँ ये बात सही है, प्रेमचंद के उपन्यासों में सामंतवाद जो जमींदारी प्रथा थी या इस तरह की जो भी प्रथाएं थीं, और महाजनी सभ्यता यानी जो ऋण देते थे लोगों को, लोन देते थे और उसके बदले में बहुत सारा आ, वो ब्याज लिया करते थे, तो ये हो गई महाजनी सभ्यता। इसको तो गोदान में भी स्पष्टता देखा जा सकता है या सेवा सदन में भी, कर्मभूमि में भी, ये तो सही बात है। अगला क्वेश्चन है, प्रेमचंद की रचनाओं में जनवादी चेतना का नितांत अभाव दिखाई पड़ता है। ऐसा तो नहीं है कि उनकी जब वो सामंतवाद और महाजनी सभ्यताओं का विरोध करे तो जनवादी चेतना का ही तो प्रतीक है एक तरह से, तो इसमें भी पहला सही और दूसरा गलत हो गया। अगला क्वेश्चन है, कहानी में जीवन के किसी एक भाग की अभिव्यक्ति होती है। कहानी एक छोटी होती है, एक ही भाग को अभिव्यक्त कर पाती है कम शब्दों में, तो पहला कथन सही हो गया। उपन्यास में जीवन की संपूर्णता को व्यक्त किया जाता है, उपन्यास एक विस्तृत होता है, उसमें संपूर्ण जीवन का विस्तार किया जाता है। इस प्रकार ये दोनों कथन सही हो रहे हैं। अगला क्वेश्चन है, जनता की चित्तवृत्ति के परिवर्तन के साथ साथ साहित्य के स्वरूप में भी परिवर्तन होता चला जाता है। जो RAMCHADRA SHUKAL जी का ही कथन है ये भी कि साहित्य जनता की चित्तवृत्ति का संचित प्रतिबिंब होता है।
तो पहला तो सही हो गया, जिस जाति की सामाजिक अवस्था जैसी होती है उसका साहित्य भी ठीक वैसा ही होता है। यानी साहित्य जब चित्तवृत्ति का संचित प्रतिबिंब ही तो, तो जो समाज की स्थिति होगी उसी का जो प्रतिबिंब टाइप होगा, जो वास्तविकता तो नहीं लेकिन साहित्य तो प्रतिबिंब होता है। इस प्रकार जो उसका साहित्य होगा वो समाज की स्थिति से ही जुड़ा होगा कहीं ना कहीं। तो इस प्रकार दोनों कथन सही हो रहे हैं। अगला है, निम्न में से कौन भक्तकाल के कवि हैं? भक्तकाल के कवि तुलसीदास, कबीरदास, चंदबरदाई हैं आदिकाल के, तो ये ऑप्शन तो नहीं होगा आदिकाल। और देव हैं रीतिकाल के। हमारे सामने ऑप्शन आ रहे A B E, A B E, ये विकल्प तीसरा सही है। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन आदिकालीन ग्रंथ है? आदिकालीन ग्रंथ हैं यानी हमीर रासो आदिकालीन, बीजक कबीर का भक्तकालीन हो गया, ये भक्तकालीन, पृथ्वीराज रासो ये भी आदिकालीन, परमाल रासो ये भी आदिकालीन और सूरसागर सूरदास का भक्तकालीन। इसमें कौन से A C D, A C D यानी ऑप्शन ए सही। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन रीत मुक्त काव्य धारा के अंतर्गत आते हैं? रीत मुक्त काव्य धारा के अंदर आते हैं बोधा, बिहारी तो रीत सिद्ध थे, ठाकुर घनानंद रीत मुक्त हो गए और केशवदास रीत युक्त कवि कवि हैं, रीतबद्ध, केशवदास हैं रीतबद्ध और बिहारी हैं रीति सिद्ध। बाकी के तीन बच्चे जो वो हैं रीत मुक्त, ए सी और D, A C D, option C सही। अगला क्वेश्चन, निम्न में निम्न में से कौन सा उपन्यास फणीश्वरनाथ रेणु द्वारा लिखे गए हैं? जुलूस फणीश्वरनाथ रेणु का, अपने अपने अजनबी अज्ञेय का है, आप लोगों ने पढ़ा ही होगा। परती पर कथा भी रेणु का है, पानी के प्राचीर है रामदरस मिश्र का। और मैला आंचल तो फणीश्वरनाथ रेणु का सबसे प्रसिद्ध उपन्यास है। तो ये तीन हो गए ए सी और ई, ए सी ई विकल्प पहला सही। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से प्रेमचंद द्वारा विरचित कहानियां कौन सी हैं? प्रेमचंद पूस की रात, बड़े घर की बेटी और कफन, ताई विशंभरनाथ शर्मा कौशिक की और प्रायश्चित जयशंकर प्रसाद का नाटक है। तो इसमें कौन B C D, B C D विकल्प तीसरा सही हो गया। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन छायावादी कवि हैं? छायावादी कवि हैं जयशंकर प्रसाद भी छायावादी हैं, महादेवी वर्मा भी हैं, नागार्जुन प्रगतिवादी कवि हैं।
सुमित्रा नंदन पंत, रांगेय राघव भी प्रगतिवादी हैं एक सेंस से। तो छायावाद के चार प्रमुख स्तंभ हैं, सुमित्रा नंदन पंत, महादेवी वर्मा, जयशंकर प्रसाद और सूर्यकांत त्रिपाठी निराला। तो इसमें विकल्प सही हो गया A B D, A B D यानी बी ऑप्शन सही है। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन आलोचनात्मक ग्रंथ रामविलास शर्मा द्वारा लिखे गए हैं? रामविलास शर्मा द्वारा आलोचनात्मक ग्रंथ कामायनी एक पुनर्विचार, ये मुक्तिबोध की रचना है। प्रेमचंद और उनका युग, ये है रामविलास शर्मा की। कबीर हजारी प्रसाद द्विवेदी की है। निराला की साहित्य साधना रामविलास शर्मा, भाषा और समाज रामविलास शर्मा। तो ऑप्शन सही हो गए हमारे सामने, सही ऑप्शन आ रहे हैं बी डी और E, B D E, option D सही। अगला क्वेश्चन आता है, सूची एक के साथ सूची दो का मिलान कीजिए। कबीर, कबीर की रचना है बीजक, ए का थर्ड, ए का थर्ड इन दो विकल्प में है। जायसी की रचना है पद्मावत, यानी बी का फोर्थ, ऑप्शन बी सही होगा। सूरदास की सूरसागर, तुलसीदास की बरवै रामायण। अगला है सूची एक के साथ सूची दो का मिलान कीजिए। बिहारी की बिहारी सतसई, सबसे एक ही रचना इनकी सबसे प्रसिद्ध है, हर किसी को पता होगी। मतिराम की है रसराज, कालिदास त्रिवेदी की कालिदास हजारा, घनानंद की सुजानहित प्रबंध। तो इसमें बिहारी ए का third, A third option A का थर्ड किसी में है ही नहीं, तो ऑप्शन ए ही सही होगा। बी का फोर्थ और सी का फर्स्ट, डी का सेकंड। अगला फिर से सूची का मिलान करना है। परीक्षा गुरु लाला श्रीनिवास दास का, चंद्रकांता देवकी नंदन खत्री, बाणभट्ट की आत्मकथा हजारी प्रसाद द्विवेदी और निर्मला प्रेमचंद का उपन्यास। ये उपन्यास ही चारों दिए गए और चारों उपन्यास लेखक हैं, इनको भी मिला लेते हैं। परीक्षा गुरु यानी ए का थर्ड, ए का थर्ड किसमें, ये दो ऑप्शंस में है। चंद्रकांता बी का फर्स्ट, ऑप्शन डी सही होगा, बी का फर्स्ट, सी का फोर्थ बाणभट्ट की आत्मकथा, हजारी प्रसाद द्विवेदी, निर्मला प्रेमचंद का, डी का सेकंड। अगला है बालकृष्ण, हाँ अगला भी सूचियों का ही मिलान है। बालकृष्ण भट्ट की रचना है साहित्य जनसमूह के हृदय का विकास है। भारतेंदु हरिश्चंद्र का नाटक नामक एक निबंध इन्होंने लिखा था जिसमें नाटक के सभी गुणों के बारे में बताया था। अगला महादेवी वर्मा का जो संस, संस्मरण निबंध संग्रह श्रृंखला की कड़ियाँ, वासुदेव शरण अग्रवाल का पृथ्वी पुत्र। बालकृष्ण भट्ट ए का थर्ड, ए का थर्ड, बी का फोर्थ, भारतेंदु हरिश्चंद्र, हाँ ये ऑप्शन बी सही हो गया हमारे पास।
निम्नलिखित कहानियों का मिलान करना है। पार्टीशन स्वयं प्रकाश की कहानी है, चीफ की दावत भीष्म साहनी की, डिप्टी कले डिप्टी कलेक्टरी अमरकांत की और परिंदे निर्मल वर्मा की। पार्टीशन यानी ए का थर्ड, ए का थर्ड किसी में नहीं दिया तो ऑप्शन सी ही सही हो जाएगा, बी का फर्स्ट, सी का फोर, डी का सेकेंड। अगले में आलोचनात्मक रचनाओं का मिलान दिया गया है तो रामकुमार रचना, रामकुमार वर्मा की रचना है कबीर का रहस्यवाद, रामचंद्र शुक्ल का गोस्वामी तुलसीदास, विश्वनाथ प्रसाद मिश्र का बिहारी और गंगा प्रसाद पांडे का महाप्राण निराला। रामकुमार वर्मा ए का थर्ड, ए का थर्ड एक ही ऑप्शन में दिया गया तो यही सही होगा, बी का फर्स्ट जैसा कि बता दिया। तो अगला क्वेश्चन है नाटकों का मिलान दिया गया है, यानी नाटक किसने कौन सा लिखा है। तो गोपाल चंद गिरधरदास जिनका पहला नाटक माना जाता है नहुस, शीतला प्रसाद त्रिपाठी का जानकी मंगल, भारतेंदु हरिश्चंद्र का भारत दुर्दशा और बालकृष्ण भट्ट का है नई रोशनी का विष। मिलान कर लेते हैं, ए का फोर, ए का फोर एक ही विकल्प दिया गया है तो यही सही होगा, बी का सेकंड और सी का फर्स्ट, डी का थर्ड, हाँ डी का सेकंड, हाँ ये ए का थर्ड, ये ऑप्शन सही है, ए का थर्ड होगा, बी का फोर्थ, सी का फर्स्ट और डी का सेकंड। इस प्रकार ये हुआ CUET PG 2022 का पेपर। इसके आधार पर आप लोग आ, पेपर पैटर्न को समझ सकते हैं, CUET की चेकिंग प्रोसेस को प्रोसेस को समझ सकते हैं और 2023 का पेपर किस प्रकार का आएगा ये भी समझ सकते हैं। और हमसे जुड़े रहने के लिए EXAMVAT को सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। नमस्कार साथियों।